सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा नवम क्षितिज पाठ्य पुस्तिका से पाठ सात, महादेवी वर्मा। इस पाठ का नाम है मेरे बचपन के दिन, जो कि महादेवी वर्मा द्वारा रचित है। अर्थात इस पाठ में महादेवी वर्मा ने अपने जीवन में बिताए हुए दिनों को एक सपने के रूप में याद किया है कि जो बचपन के दिन होते हैं वो किस तरह से यादगार बन जाते हैं। और सामान्य तौर पर हम देखें तो आज हम भी हमारे बचपन के दिनों को याद करते हैं या फिर कहीं हम जब अक्सर से समूह में बैठते हैं तब उनको याद करते हैं कि जब मैं छोटा था तो मैं ऐसे किया करता था, मेरे मम्मी पापा मुझे ये बोला करते थे, मेरे दादा दादी ऐसे कहा करते थे, मैं इन ऐसे खेल खेलता था, मैं इस तरीके से पढ़ाई करता था। ऐसी अनेक बातें होती हैं जो कि हम अक्सर से अपने छोटे, अपने से छोटे बहन भाइयों को, बच्चों को, इन सबको बताते हैं। तो उसी प्रकार से महादेवी वर्मा भी अपने बचपन में जो दिन बिताए थे, उन्होंने उन दिनों को अपनी एक कहानी के रूप में यहाँ पर बताया है। अब हम सर्वप्रथम महादेवी जी का जीवन परिचय पढ़ते हैं। महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। उनकी शिक्षा दीक्षा प्रयाग में हुई, अर्थात उनकी जो पढ़ाई थी वो प्रयाग में हुई थी। प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्राचार्य पद पर लंबे समय तक कार्य करते हुए उन्होंने लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी प्रयत्न किया। सन उन्नीस सौ सत्तासी में उनका देहांत हो गया। महादेवी जी छायावाद के प्रमुख कवियों में से एक थी। उनकी कवि रचनाएँ अर्थात तो जो उनके काव्य संग्रह थे वो इस प्रकार हैं: निहार, रश्मि, नीरजा, यामा, दीपशिखा, ये उनके प्रमुख काव्य संग्रह हैं। कविता के साथ साथ उन्होंने सशक्त गद्य रचनाएँ भी लिखी हैं, जिनमें रेखा चित्र तथा संस्मरण प्रमुख है। अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएँ, पथ के साथी, श्रृंखला की कड़ियाँ उनकी महत्वपूर्ण गद्य रचनाएँ थी। कि उन्होंने महादेवी जी ने पद्य भाग में ही नहीं, उन्होंने गद्य भाग में भी अपनी रचनाएँ लिखी हैं।
महादेवी वर्मा को साहित्य अकादमी एवं ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भारत सरकार ने उन्हें पद्म भूषण से अलंकृत किया। महादेवी वर्मा की साहित्य साधना के पीछे एक और आज़ादी के आंदोलन की प्रेरणा है कि उन्होंने जो साहित्य में जो भाव दर्शाए हैं, ये जो साहित्य की जो साधना की उन्होंने, उसके पीछे एक आंदोलन की प्रेरणा है। तो दूसरी ओर भारतीय समाज में स्त्री जीवन की वास्तविक स्थिति का बोध भी है। हिंदी गद्य साहित्य में संस्मरण एवं रेखा चित्र को बुलंदियों तक पहुँचाने का श्रेय महादेवी जी को है। उनके संस्मरणों और रेखा चित्रों में शोषित पीड़ित लोगों के प्रति ही नहीं, बल्कि पशु पक्षियों के लिए भी आत्मीयता एवं अक्षय करुणा प्रकट हुई है। उनकी भाषा शैली सरल एवं स्पष्ट है तथा शब्द चयन प्रभावपूर्ण और चित्रात्मक है। अब पढ़ेंगे हम इस कहानी को विस्तार पूर्वक। मेरे बचपन के दिन। महादेवी जी ने अपने बचपन के उन दिनों को स्मृति यानी कि यादों के सहारे लिखा है, जब वे विद्यालय में पढ़ रही थी। इस अंश में लड़कियों के प्रति सामाजिक रवैये, विद्यालय की सहपाठिनों सहपाठिनों मतलब साथ में पढ़ने वाली, छात्रावास के जीवन और स्वतंत्रता आंदोलन के प्रसंगों का बहुत ही सजीव वर्णन है। इस पाठ में महादेवी वर्मा ने जो लड़कियों के प्रति जो समाज का, परिवार का जो भेदभाव था, उसको भी इसमें यहाँ पर व्यक्त किया है। उन्होंने बताया कहीं और न जा करके उन्होंने अपने परिवार के बारे में ही, जो लड़कियों के बारे में उनकी जो सोच थी उसको यहाँ पर व्यक्त किया है कि उनसे पहले जब उनके परिवार में कोई भी लड़की नहीं थी और कोई लड़की जब पैदा हुई होगी तो उसे मार दिया गया था। 200 वर्षों के बाद में उनके परिवार में वो पहली लड़की थी जिनको एक जीवन दान मिला था। अब हम इस पाठ को विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। मेरे बचपन के दिन। बचपन की स्मृतियों में एक विचित्र सा मतलब कि अजीब सा आकर्षण होता है, मतलब कि खिंचाव होता है। कभी कभी लगता है जैसे सपने में सब देखा होगा। परिस्थितियाँ बहुत बदल जाती है। अक्सर जब हम छोटे से बड़े हो जाते हैं तो वो हमें जो बचपन के जो दिन होते हैं वो एक सपने के जैसे लगते हैं और हमने सोचा था जैसे कि एक सपना देखा था, जिस सपने की तरह ही हमारा सब कुछ जल्दी जल्दी से सब कुछ खत्म हो गया और रात खत्म और सपना खत्म। अपने परिवार में कई पीढ़ियों के बाद उत्पन्न हुई। मेरे परिवार में प्राय 200 वर्ष तक कोई लड़की थी ही नहीं। सुना है उसके पहले लड़कियों को पैदा होते ही परम धाम भेज देते थे। फिर मेरे बाबा ने बहुत दुर्गा पूजा की। हमारी कुलदेवी दुर्गा थी। मैं उत्पन्न हुई तो मेरी बड़ी खातिर हुई और मुझे वह सब नहीं सहना पड़ा जो अन्य लड़कियों को सहना पड़ता है। परिवार में बाबा पारसी और उर्दू जानते थे। पिता ने अंग्रेजी पढ़ी थी। हिंदी का कोई वातावरण नहीं था कि उनके परिवार में जो पढ़ाई थी वो या तो उर्दू, पारसी या उसके पिताजी जो थे उन्होंने अंग्रेजी पढ़ी थी। इसके अलावा उन्हें अन्य भाषाओं का ज्ञान नहीं था। पर जब उनकी उनकी शादी हुई, उसके पिताजी की शादी हुई तो वो उनकी जो माताजी आई थी वो जबलपुर की रहने वाली थी और वो अपने हिंदी में ही बोलती थी। तब से उनके घर में हिंदी बोलने का प्रचलन बना और वो संस्कृत भी जानती थी। तो पूजा के समय अधिकतर उनकी माताजी संस्कृत में ही गीता जी का पाठ या अन्य भजन किया करती थी। मेरी माता जबलपुर से आई, तब वे अपने साथ हिंदी लाई। वे पूजा पाठ भी बहुत करती थी। पहले पहले उन्होंने मुझको पंचतंत्र पढ़ना सिखाया। बाबा कहते थे, इसको हम विदुषी बनाएँगे, अर्थात महादेवी को उनके पिताजी की इच्छा थी कि वो विदुषी बनाएँ। मेरे संबंध में उनका विचार बहुत ऊँचा रहा, इसीलिए पंचतंत्र भी पढ़ा मैंने, संस्कृत भी पढ़ी। ये अवश्य चाहते थे कि मैं उर्दू पारसी सीख लूँ, लेकिन वह मेरे वश की नहीं थी। मैंने जब एक दिन मौलवी साहब को देखा तो बस दूसरे दिन मैंने चारपाई के नीचे अपनी जगह बना ली, अर्थात मैं चारपाई के नीचे जाकर के छिप गई। तब पंडित जी आए संस्कृत पढ़ाने। जब मैंने उर्दू बनाने पढ़ने का मेरा मन नहीं किया और मैं इधर उधर छिप कर अपना समय व्यतीत करने लगी तो घर वालों ने फिर मुझे संस्कृत पढ़ाने के लिए एक पंडित जी को बुला लिया। माँ थोड़ी संस्कृत जानती थी, गीता में उन्हें विशेष रुचि थी। पूजा पाठ के समय मैं भी बैठ जाती थी और संस्कृत सुनती थी। उसके उपरांत उन्होंने मिशन स्कूल में रख दिया मुझको। मिशन स्कूल में वातावरण दूसरा था। प्रार्थना दूसरी थी, मेरा मन वहाँ नहीं लगा। अर्थात के उन्होंने कि जब वो संस्कृत पढ़ना चाहती थी, फिर भी उनको महादेवी जी को मिशनरी स्कूल में रख दिया गया। मिशनरी स्कूल का वातावरण अर्थात वहाँ पर प्रार्थनाएँ अलग, वहाँ पर बोलने का तरीका अलग, रहने बसने का तरीका अलग। तो इसके बीच में उनका वहाँ पर मन नहीं लगा और उन्होंने वहाँ जाना बंद कर दिया। जाने में वो रोने धोने लगी। तब उन्हें मुझको क्रास्थवेट गर्ल्स कॉलेज में भेजा। अर्थात महादेवी जी को क्रॉस्थवेट जो गर्ल्स कॉलेज था वहाँ पर डाला गया, जहाँ मैं पाँचवें दर्जे में, जहाँ पर वे पाँचवें दर्जे में भर्ती हुई। यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा था। उस समय हिंदू लड़कियाँ भी थी, ईसाई लड़कियाँ भी थी। हम लोगों का एक ही मेस था, मेस जहाँ पर भोजन बनाया जाता था। उस मेस में प्याज तक नहीं बनता था। वहाँ छात्रावास के हर एक कमरे में हम चार छात्राएँ रहती थी। उनमें पहली ही थी साथिन सुभद्रा कुमारी मिली। सातवें दर्जे में वे मुझसे दो साल सीनियर थी, जो कि सुभद्रा कुमारी चौहान, जिन्होंने की सबसे प्रसिद्ध कविता झांसी की रानी महालक्ष्मी बाई लिखी थी। वहाँ पर उस हॉस्टल में जहाँ पर कि महादेवी जी रहती थी, वहाँ पर वो भी थी और महादेवी जी से दो साल बड़ी थी। वे कविताएँ लिखती थी और मैं भी बचपन से तुक मिलाती आई थी। तुक मिलाना मतलब कि लाइन से लाइन बनाना। बचपन में माँ लिखती थी, पद भी गाती थी, जहाँ विशेष रूप से मीरा के पद गाया करती थी। सवेरे जागिए कृपा निदान पंछी बन बोले, यही सुना जाता था। प्रभाती गाती थी, शाम को मीरा का कोई पद गाती थी। सुन सुनकर मैंने भी ब्रिज भाषा में लिखना आरंभ किया। यहाँ आकर देखा कि सुभद्रा कुमारी जी खड़ी बोली में लिखती थी, मैं भी वैसा ही लिखने लगी। लेकिन सुभद्रा जी बड़ी थी, प्रतिष्ठित हो चुकी थी, अर्थात प्रसिद्ध हो चुकी थी। उनसे छिपा छिपा कर लिखती थी। मैं एक दिन उन्होंने कहा, महादेवी तुम कविता लिखती हो? तो मैंने डर के मारे कहा नहीं। अतः अंत में उन्होंने मेरे डेस्क, डेस्क यानी जो टेबल के जो नीचे की जो दराज होती, उस उनकी किताबों की तलाश ली और बहुत सा निकल पड़ा उसमें से। तब जैसे किसी अपराधी को पकड़ते हैं वैसे उन्होंने एक हाथ में कागज़ लिया और एक हाथ से मुझको पकड़ा और पूरे हॉस्टल में दिखा आई कि ये कविता लिखती है। फिर हम दोनों की मित्रता हो गई। क्रास्थवेट में एक पेड़ की डाली नीचे थी जिस डाल पर हम लोग बैठ जाते थे और जब मतलब कि जब भी वो फ्री समय उनको जब मिलता था तो वो दोनों एक साथ में एक डाल पर बैठ जाती थी। और जब लड़कियाँ खेलती थी तब वो लोग तुक मिलाती थी मतलब आपस में एक दूसरे के साथ में कविता पाठ किया करती थी। उस समय एक पत्रिका निकलती थी स्त्री दर्पण, उसी में भेज देते थे, अपनी तुकबंदी भी छप जाती थी। फिर यहाँ कवि सम्मेलन होने लगे तो हम लोग भी उनमें जाने लगे। हिंदी का उस समय प्रचार प्रसार था। मैं सन 1917 में यहाँ आई, अर्थात महादेवी जी। उसके उपरांत गांधी जी का सत्याग्रह आरंभ हो गया और आनंद भवन स्वतंत्रता के संघर्ष का केंद्र हो गया। जहाँ तहाँ हिंदी का भी प्रचार चलता था, कवि सम्मेलन होते थे तो क्रास्तवेद से मैडम हमको साथ लेकर जाती थी। हम कविता सुनाते थे, कभी हरि ओझ जी अध्यक्ष होते थे, कभी श्रीधर पाठक होते थे, कभी रत्नाकर जी होते तो कभी कोई होता। कब हमारा नाम पुकारा जाए बेचैनी से सुनते रहते थे। मुझको प्राय प्रथम पुरस्कार मिलता था, सौ से कम पदक नहीं मिले होंगे उसमें। एक बार की घटना याद आती है कि कविता पर मुझको चांदी का एक कटोरा मिला, बड़ा नक्काशीदार, अर्थात के उसके ऊपर डिज़ाइन बनी हुई थी, बहुत सुंदर था। उस दिन सुभद्रा नहीं गई थी, सुभद्रा प्राय नहीं जाती थी कवि सम्मेलन में। मैंने उनसे आकर कहा, देखो यह मिला। सुभद्रा ने कहा, ठीक है, अब तुम एक दिन खीर बनाओ और मुझको इस कटोरे में खिलाओ। उसी बीच आनंद भवन में बापू आए। हम लोग तब अपने जेब खर्च में से हमेशा एक एक दो दो आने देश के लिए बचाते थे और जब बापू आते थे तो वो पैसा उन्हें दे देते थे। मतलब उनके जो महादेवी वर्मा थी या जो अन्य उनके साथ की पढ़ने वाली लड़कियां थी, उनमें देशभक्ति की भावना थी और वो किसी न किसी रूप से उस समय अपने देश को बचाने के उसमें सहयोग करती थी। उस दिन जब बापू के पास मैं गई तो अपना कटोरा भी लेती गई। मैंने निकाल कर बापू को दिखाया। मैंने कहा, कविता सुनाने पर मुझको ये कटोरा मिला है। कहने लगे, अच्छा दिखा तो मुझको। मैंने कटोरा उनकी ओर बढ़ा दिया तो उसे हाथ में लेकर बोले, तू देती है इसे? अब मैं क्या कहती, मैंने दे दिया और लौट आई। दुख यह हुआ कि कटोरा लेकर कहते कविता क्या है, पर कविता सुनाने को उन्होंने नहीं कहा। लौटकर अब मैंने सुभद्रा जी से कहा कि कटोरा तो चला गया। सुभद्रा जी ने कहा, और जाओ दिखाने। फिर बोली, देखो भाई, खीर तो तुमको बनानी ही होगी, अब तुम चाहे पीतल की कटोरी में खिलाओ या सादा कटोरी में, या चाहे तुम फूल के कटोरे में, फिर भी मुझे मन ही मन प्रसन्नता हो रही थी कि पुरस्कार में मिला अपना कटोरा मैंने बापू को दे दिया था।
सभी भैया बहन को दीदी का प्रणाम। आज हम ये पाठ यहीं समाप्त करते हैं। अगला भाग अगले अध्याय में। धन्यवाद।